नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सक्सेस टिप्स के यूट्यूब चैनल में। आज हम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे UP_SI 2019 से रिलेटेड प्रैक्टिस सेट, जो कि सामान्य हिंदी पे हमारा आधारित होगा। दोस्तों ये जो सामान्य हिंदी का हमारा प्रैक्टिस सेट है दोस्तों, ये UP_SI 2019 पे टोटली बेस्ड है। किस पे? तो ये जो प्रैक्टिस सेट हमारा सामान्य हिंदी का है, यह UP_SI 2019 पे बेस्ड है टोटली। तो इसे आप बिल्कुल ध्यान से सॉल्व करिएगा। ये प्रैक्टिस सेट वन है UP_SI के लिए। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं और सामान्य हिंदी के प्रैक्टिस सेट वन को सॉल्व कर लेते हैं, जो टोटली बेस्ड है UP_SI 2019 पे। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला जो प्रश्न है, विद्वान का स्त्रीलिंग शब्द क्या होता है? इसका जवाब आपको देना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विदुषी। तो ऑप्शन जो बी है हमारा बिल्कुल सही है। विद्वान का जो स्त्रीलिंग शब्द होता है वो विदुषी होता है। दूसरा प्रश्न हमारा है, कौन सा व्यंजन इसमें से नासिक्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो न है वह नासिक्य व्यंजन की श्रेणी में आता है। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, वर्तनी की दृष्टि से इसमें से आपको शुद्ध शब्द छांटना है कि वर्तनी की दृष्टि से इसमें से शुद्ध कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, इसमें से आपको शुद्ध बताना है, तो इसमें से सही कौन सा शब्द लिखा हुआ है आशीर्वाद। तो ऑप्शन सी वाला जो आशीर्वाद है वह बिल्कुल सही है। आशीर्वाद लिखने का जो सही तरीका होता है वो इस तरह का होता है। तो इसमें से जो ऑप्शन सी है हमारा बिल्कुल सही है। इस प्रकार के शब्द जो छांटने को देता है कि सही शब्द का चयन कीजिए, अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं दो से तीन प्रश्न, तो इनको बिल्कुल ध्यान से आपको सॉल्व करना होता है। इसके बाद अगला है हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वायु का पर्यायवाची नहीं है? आपको ध्यान से देख के बताना है इसमें से कौन सा शब्द है जो वायु का पर्यायवाची नहीं है, पूछा जा रहा है इसमें। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अनल जो है वह वायु का पर्यायवाची नहीं होता है। अनल किसका पर्यायवाची है? तो अनल आग का पर्यायवाची होता है। बाकी अनिल हो गया, मारुत हो गया और वात हो गया, ये तीनों वायु के पर्यायवाची हैं। अगला इंपॉर्टेंट है, हर्ष का विलोम क्या होता है? तो हर्ष का मतलब क्या होता है? खुशी। तो खुशी का क्या हो जाएगा इसमें? विषाद, यानी ऑप्शन जो है ए हमारा बिल्कुल सही है। हर्ष का विलोम शब्द हो जाएगा विषाद। अगला इंपॉर्टेंट है, तीन काल को देखने वाले के लिए कौन सा शब्द एक उपयोग में लाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा त्रिकालदर्शी। जो तीनों काल को देखता हो उसके लिए त्रिकालदर्शी शब्द का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद ये जो त्रिदेव शब्द है ये ब्रह्मा विष्णु महेश के लिए प्रयोग में लाया जाता है। उसके बाद त्रिनेत्र शब्द महादेव यानी शंकर जी के लिए प्रयोग में लाया जाता है। उसके बाद जो त्रिपुंड शब्द है यह पूरे माथे पर लगाया गया तीन रेखाओं वाला तिलक होता है। जो त्रिपुंड होता है पूरे माथे पर जब हम तीन रेखाओं वाला तिलक लगाते हैं उसके लिए त्रिपुंड शब्द का प्रयोग किया जाता है। अगला इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा यहाँ पे छोटा हो जा रहा है तो अब ठीक है। हाँ तो अगला इंपॉर्टेंट शब्द हमारा है ढेर सारा मक्खन किस विशेषण का उदाहरण है। तो आपको बताना है ये जो ढेर सारा मक्खन है किस प्रकार के विशेषण का उदाहरण है। तो ऑप्शन डी अनिश्चित परिणाम वाचक विशेषण का उदाहरण है ढेर सारा मक्खन। तो ऑप्शन जो डी है हमारा बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट है, किसी शब्द के पूर्व लगाकर उस शब्द का अर्थ बदल देते हैं या उसमें विशेषता उत्पन्न कर देते हैं, उनको क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन इसका क्या सही हो जाएगा? ऑप्शन ए उपसर्ग। किसी शब्द के पूर्व में लगकर उस शब्द का अर्थ बदल देते हैं, ये जो होते हैं उपसर्ग होते हैं। किसी शब्द के पहले लग के ये उस शब्द का अर्थ बदल देते हैं या उसमें विशेषता उत्पन्न कर देते हैं, इनको उपसर्ग की संज्ञा दी जाती है। अगला इंपॉर्टेंट है, किसी गुण, दशा, स्वभाव या कार्य का बोध कराने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ऑप्शन सी भाववाचक संज्ञा। किसी गुण, दशा, स्वभाव या कार्य का बोध कराने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? भाववाचक संज्ञा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, अनुराग के फल, अनुराग के फल खरीदे में कौन सी क्रिया है? सॉरी, यहाँ पे अनुराग ने फल खरीदा होगा, तो इसमें कौन सी क्रिया है आपको बतानी है। तो ऑप्शन जो है बी बिल्कुल सही है, यह सकर्मक क्रिया है, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है, आप इसे याद रखिएगा, यह एक सकर्मक क्रिया है। अगला इंपॉर्टेंट है, इसमें क्या हो जाएगा, इसमें जो फल है, फल एक कर्म है, कर्म का उदाहरण है, किसका फल इसमें से कर्म का उदाहरण है, और जो खरीदना है यह क्रिया है, तो ये याद रखिएगा आप। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, निम्नलिखित में से एक लोकोक्ति की विशेषता है, तो ये आपको बताना है इसमें से कौन एक लोकोक्ति है। तो ऑप्शन डी, इसका जो उपयोग है यह प्रायः अन्योक्ति अथवा अप्रस्तुत व्यंजना के लिए होता है। तो ऑप्शन जो डी है इसका बिल्कुल सही है, इसका प्रयोग प्रायः अन्योक्ति अथवा अप्रस्तुत व्यंजना के लिए किया जाता है। तो ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल सही है। हथेली पर सरसों उगाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा असंभव कार्य करना। तो ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही है। हथेली पर सरसों उगाना मुहावरे का जो मेन अर्थ होता है वो होता है असंभव कार्य करना। दोस्तों मैं आपको बता दूं, UP_SI 2019 के लिए हम डेली बेसिस पे एक सामान्य ज्ञान का प्रैक्टिस सेट आपके तक पहुंचा रहे हैं। उसके बाद सामान्य जो हिंदी है उसका एक प्रैक्टिस सेट हम आप तक डेली बेसिस पे पहुंचा रहे हैं। उसके बाद हमने सामान्य हिंदी का एक क्रैश कोर्स भी चलाया हुआ है, जिसमें हम उन सभी महत्वपूर्ण टॉपिक को कवर करेंगे जो सामान्य हिंदी से रिलेटेड हैं। तो इन सभी UP_SI से स्पेशल जो हमारा टारगेट चलाया जा रहा है ग्रुप, उसको आप हमारे चैनल पे आके आसानी से देख सकते हैं। तो क्रैश कोर्स के लिए आप सिंपली हमारे चैनल पे आइएगा, वहाँ पे आपको क्रैश कोर्स मिल जाएगा सामान्य हिंदी का, सभी इंपॉर्टेंट जो टॉपिक होंगे। उसके बाद डेली बेसिस पे आपको एक प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा जीके का, और डेली बेसिस पे एक प्रैक्टिस सेट आपको मिलेगा सामान्य हिंदी का। ये सभी जो पहल है वो UP_SI 2019 पे पूरी तरह आधारित है, तो इसको आप देखना बिल्कुल ना भूलिए। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, निम्नलिखित में से ह्रस्व स्वर कौन सा है, आपको बताना है। तो ऑप्शन डी जो औ है यह ह्रस्व स्वर की श्रेणी में आता है, तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट है, ये जो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं ए बी सी डी, इसमें से आप आपको बताना है कि इसमें से कौन शब्द एक चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है। तो इसका ऑप्शन जो डी है बिल्कुल सही, इसमें से जो लोचन है वह चंद्रमा का पर्यायवाची एक नहीं है, बाकी जो अमृत है, पीयूष है, सुधा है, ये सभी पर्यायवाची शब्द हैं। इसके बाद अगला बताना है इसमें से आपको, इसमें से कौन एक पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन इसका क्या सही है आपका डी। इसमें से जो पुष्प है यह एक पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो एक सौ छियासठ का आंसर क्या हो जाएगा, जो इसमें से जो चमन है यह एक बेमेल शब्द है, बाकी जो तीन है सुमन है, कुसुम है, पुष्प, ये पर्यायवाची शब्द हैं, बाकी जो सी ऑप्शन है चमन यह पर्यायवाची शब्द नहीं है। अगला इंपॉर्टेंट है, सामिष का विलोम शब्द आपको बताना है कि सामिष का विलोम शब्द क्या होता है। तो सामिष का विलोम शब्द क्या होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा निरामिष, यानी ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही है। व्यय का विलोम शब्द आपको बताना है, तो ऑप्शन डी आय, व्यय का विलोम शब्द क्या होता है, आय व्यय का विलोम शब्द होता है। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, चंद्रशेखर में कौन सा समास है। तो चंद्रशेखर में कौन सा समास होता है, तो बहुव्रीहि समास होता है चंद्रशेखर में, तो ऑप्शन है सी हमारा बिल्कुल सही। अगला हमारा है, रात दिन कौन सा समास है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, रात जो रात दिन जो है यह द्वंद्व समास का उदाहरण है। दोस्तों ये सभी जो टॉपिक है, जैसे समास का टॉपिक हो गया, उसके बाद संधि का टॉपिक हो गया, उसके बाद तत्सम तद्भव, उसके बाद अल्पप्राण महाप्राण, ये सभी जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जिनसे एग्जाम में समान हिंदी से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं, इन सभी को क्रैश कोर्स के माध्यम से कंप्लीट कराया जा रहा है। टोटली ये बेस्ड होंगे टॉपिक UP_SI पे, तो इन सभी टॉपिक्स के बारे में आप फुल डिटेल हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं इन सभी टॉपिक से रिलेटेड। इसके बाद अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सदैव एक वचन की श्रेणी में रहता है।
तो इसमें से कौन सा शब्द सदैव एक वचन रहता है? तो इसका नाम है जनता, ऑप्शन ए, जनता जो है सदैव एक वचन की श्रेणी में रहता है। अगला इंपॉर्टेंट है, इसमें से सही शब्द का चयन कीजिए आप। तो इसमें से जो सिंह है वो सही शब्द है, जो सिंह लिखा हुआ है यह सही शब्द है, बाकी जो लिखे गए हैं ये सभी गलत शब्द हैं। एवं गलत लिखा गया है, एवं ऐसे लिखा जाता है, उसके बाद स्वयं पे भी डॉट ऐसे होता है, उसके बाद अंक भी गलत लिखा गया है, तो बाकी जो तीन है वो गलत हैं और बी सही है। अगला इंपॉर्टेंट है, कोई कुछ कहे हमें क्या में कौन सा सर्वनाम है? तो ऑप्शन ए अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, कोई कुछ कहे हमें क्या में, तो इसे आप याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, निम्नलिखित इसमें से आपको बताना है कि इसमें से कौन सा शुद्ध वाक्य है। चार ऑप्शनों में से देख के, यहाँ पे चार ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं, इन चार ऑप्शनों को देख के आपको बताना है कि सही वाक्य इनमें से कौन सा है। तो ऑप्शन सी, तीन नगरों के नाम बताइए, जो सही वाक्य है इसमें से तीन नगरों के नाम बताइए, ये बिल्कुल सही वाक्य है, तो इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। तीन नगरों के नाम बताइए, इसमें से सही वाक्य है। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, इसमें से भी आपको सही शब्द का चयन करना है। ऑप्शन ए से लेकर डी तक में कौन सा सही शब्द है? तो ऑप्शन ए, मुझसे यह काम होना संभव नहीं है, तो यह जो है यह शुद्ध वाक्य है, मुझसे यह काम होना संभव नहीं है, यह शुद्ध वाक्य है। बाकी जो तीनों वाक्य दिए गए हैं ये अशुद्ध वाक्य हैं। तो इस तरह के शुद्ध और अशुद्ध अशुद्ध को छांटने के प्रश्न भी एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, तो इन्हें आप बिल्कुल ध्यान से सॉल्व किया कीजिए। अगला है, आपको संधि विच्छेद करना है, सच्चिदानंद का संधि विच्छेद क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सत्य धन चित्त प्लस आनंद, यानी सच्चिदानंद का ऑप्शन ए संधि विच्छेद बिल्कुल सही है, सत्य प्लस चित्त प्लस आनंद। अगला है, यशोदा का संधि विच्छेद, तो ऑप्शन सी यश धन दा, यशोदा का संधि विच्छेद होता है, तथा यह जो यशोदा है यह विसर्ग संधि है। कौन सा है? यह विसर्ग संधि है। अगला इंपॉर्टेंट है, इसमें से आपको पर्यायवाची शब्द चुनना है, तो इसमें से मछली का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो मीन, मछली का जो पर्यायवाची शब्द होता है वो मीन होता है। अगला है, पति का पर्यायवाची शब्द आपको चुनना है, तो पति का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? तो पति का आर्य, यानी जो ऑप्शन बी है हमारा बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, एक तवे की रोटी क्या छोटी क्या मोटी, इसका अर्थ आपको बताना है।
तो ऑप्शन डी, एक तवे की रोटी क्या छोटी क्या मोटी का अर्थ हो जाएगा सब लगभग एक समान होना। तो ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल सही है। एक तवे की रोटी क्या छोटी क्या मोटी का सामान्य अर्थ होता है लगभग एक समान होना सब। अगला है, ऊँट को निगल लिया और दुम को हिचके का अर्थ बताइए। तो इसका अर्थ हो जाएगा ऊँट को निगल लिया और दुम को हिचके का क्या? ऑप्शन डी, बड़ी विपत्ति, बड़ी विपत्ति को स्वीकार करना और साधारण बात पर संकोच करना इसका अर्थ होता है। तो ऑप्शन डी इसका हमारा बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट है, षडानन में कौन सी संधि है? आपको बताना है जो षडानन है इसमें कौन सी संधि है। तो ऑप्शन ए षडानन में व्यंजन संधि आती है। इसके बाद धर्मात्मा में कौन सी संधि है, ये आपको बताना धर्मात्मा में कौन सी संधि है। तो इसमें ऑप्शन ए धर्मात्मा में स्वर संधि, यानी ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट हमारा है, जिस बीमारी का ठीक होना संभव न हो, तो इसका सही जवाब होगा असाध्य। मतलब जो बीमारी का ठीक होना संभव न नहीं प्रतीत होता है उसके लिए असाध्य शब्द का प्रयोग किया जाता है। अगला इंपॉर्टेंट है, जिस पर विजय प्राप्त कर ली गई हो, तो विजित, यानी ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही, जिस पर विजय प्राप्त कर ली गई हो उसके लिए विजित शब्द का प्रयोग किया जाता है। अगला है, पूजनी पिताजी को सादर प्रणाम। तो इसमें जो पूजनी है वह किस प्रकार से लिखा जाता है, या पूजनी जो शब्द इसमें लिखा गया है वो अशुद्ध है, आपको शुद्ध पूजनी शब्द को चयन चयनित करना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जो ऑप्शन ए वाला पूजनी है इसको पूजनी ऐसे लिखा जाता है, पूजनी। तो सही, इसको सही लिखने का तरीका ये होता है, तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। अगला है, रूप रस गंध आदि के अनुभव के लिए मनुष्य के पास ज्ञानेंद्रियां हैं। तो इसमें से ज्ञानेंद्रियां शब्द कौन सा सही लिखा गया है आपको बताना है। तो ऑप्शन बी वाला जो ज्ञानेंद्रियां है वह बिल्कुल सही लिखा गया है, तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। ज्ञानेंद्रियां लिखने का सही तरीका यह होता है। अगला है, यथाशक्ति में कौन सा समास है? आपको बताना है कि यथाशक्ति में कौन सा समास उपयोग में लाया जाता है। तो ऑप्शन बी अव्ययी भाव समास होता है यथाशक्ति में, तो ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट है, इनमें से एक शब्द, इनमें से एक शब्द घोड़ा का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो इसमें से घोड़ा का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है? तो ऑप्शन जो ए है अस्म, अस्म जो है घोड़ा का पर्यायवाची शब्द नहीं होता है, वह अश्व होता है। तो और बाकी के तीन ऑप्शन संदेह, तुरंग और घोटा के घोड़ा घोड़ा के पर्यायवाची हैं। अगला है, इसमें से सिंह का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? आपको बताना है कि इसमें से जो सिंह है उसका पर्यायवाची शब्द कौन सा है।
तो ऑप्शन सी पंचानन। ऑप्शन जो सी है पंचानन या सिंह का पर्यायवाची शब्द होता है। तो आप याद रखिएगा जो पंचानन है वह सिंह का पर्यायवाची शब्द होता है। तो ऑप्शन हमारा क्या सही हो जाएगा? ऑप्शन सी। अगला है, गद्यांश में प्रयुक्त शब्द गर्मजोशी का समानार्थी शब्द बताइए। गर्मजोशी का समानार्थी शब्द आपको बताना है कि क्या होता है। तो ऑप्शन जो है इसका सी बिल्कुल सही है, गुस्सा, मतलब गर्मजोशी का समानार्थी शब्द होता है गुस्सा। अगला है, निम्न में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तो ऑप्शन डी जो निष्कृष्ट निकृष्ट शब्द है वह तत्सम शब्द है, यानी ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट है, कृष्ण का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? तो ऑप्शन ए जो केशव है वह कृष्ण का पर्यायवाची शब्द होता है। तो ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट है, गीतांजलि की रचना किसके द्वारा की गई? तो सिंपल सा प्रश्न है, रविन्द्रनाथ टैगोर इसका राइट आंसर हो जाएगा। गीतांजलि की रचना रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा की गई। सचिवालय के सभी पत्र लिखे जाते हैं क्या, आप बताइए। तो जो सचिवालय के सभी पत्र हैं यह उत्तम पुरुष में लिखे जाते हैं, यानी जो ऑप्शन ए है बिल्कुल सही है। सचिवालय के सभी प्रश्न प्रश्न जो सभी पत्र जो होते हैं वह उत्तम पुरुष में लिखे जाते हैं। तो दोस्तों ये था प्रैक्टिस सेट वन। कौन था? प्रैक्टिस सेट वन सामान्य हिंदी का, जो कि UP_SI 2019 पे टोटली आधारित है। आई होप आपने सभी प्रश्नों को सॉल्व करने की कोशिश की होगी। तो कल हम फिर मिलेंगे एक नए प्रैक्टिस सेट के साथ सामान्य हिंदी के। तो तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.